एक महीने से कोलवा थाने में थाना अधिकारी का पद रिक्त, आम जनता के नहीं हो रहे हैं कार्य समय पर, स्टाफ का भी अभाव, कैसे हो समय पर जनता के कार्य। दौसा जिले के बांदीकुई उपखंड में उन्नीस सौ बासठ से स्थापित थाने में आज स्टाफ की कमी के चलते जनता के समय पर नहीं हो पा रहे हैं कार्य, जिससे फरियादियों का करना पड़ता है अपनी पीड़ाओं को बताने के लिए घंटों इंतजार। ग्रामीण गिरिराज गोठवाल ने बताया कि कोलवा थाना देश आज़ाद होने के बाद जिले में तीसरा या चौथा थाना हुआ करता था, जिसकी आज ऐसी स्थिति है कि स्टाफ की कमी के चलते ऑफिसर व नफरी को 24 घंटे ड्यूटी देनी पड़ती है, जिससे कहीं कर्मचारी भी मनोवैज्ञानिक तनाव महसूस करते हैं। तत्कालीन एसएचओ रतन सिंह के तबादले के बाद नए मुखिया का इंतजार है। थाने में एक एसआई का पद स्वीकृत है जो अभी रिक्त चल रहा है। चार एएसआई के पद स्वीकृत है जिनमें दो लगा रखे हैं। हेड कांस्टेबल के पांच पद स्वीकृत है जिनमें से तीन लगा रखे हैं। कांस्टेबल के छत्तीस पद स्वीकृत है जिनमें से उन्नीस लगा रखे हैं, जिनमें तीन महिला कांस्टेबल भी शामिल हैं। कोलवा थाने में दौसा विधानसभा क्षेत्र की छह ग्राम पंचायतों का कार्य क्षेत्र आता है, तो वहीं बांदीकुई विधानसभा की पंद्रह ग्राम पंचायतों का कार्य क्षेत्र शामिल है। अब आने वाले समय में देखना होगा कि जनता की सहूलियत के लिए जिला कप्तान का इस ओर थाने पर ध्यान कब जाता है और थाना अधिकारी की नई नियुक्ति कब दे पाते हैं, जिससे जनता को सीधा लाभ मिल सके।